मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ दूसरा पित्त का हिस्सा पित्त का हिस्सा बहुत क्लियर है एकदम स्ट्रेट फॉर्वर्ड है कि घी जादा खाएंगे पित्त आपका हमेशा सम रहेगा और जादा घी खाने का जो समय है वो बारिश के दिनों में और ये जो गर्मी के दिन होते न उस समय घी जादा खाईए ताकि पित्त को कंट्रोल करके रहेए और वात के लिए मैं पहले ही बता चुका हूँ शुद्ध पित्त अभी ये जितनी बात है आप सोचो कितनी सरल है बस हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाओ करना है जीवन शैली में बदलाओ से पहले मन में संकल्प लेना है कि जी हम तो ऐसे ही चलेगे दुनिया जिदर जाए जाए हमें उससे मतलब नहीं हम तो ऐसे चले तो ये तीन चीज़ें अगर आपने देख ली तो बहुत अच्छा है अब थोड़ा आगे चले अब और दूसरी चीज़ों पर मैं चलता हूँ कि और कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपके आसपास हैं और आपके वात पितकफ तीनों को सम पे लाने में मदद कर सकती हैं ये तीनों सम भाग में रहें तो अच्छा होता है और कौन-कौन सी चीज़ें तो बागवटी जी कहते हैं रसोई के बाहर जाने की जरूरती नहीं स अब दुर्भागे से हम रसोई में जिनको मसाला कहते हैं न मसाला, वहां मसाला कुछ नहीं है, सब औशधी है, मसाले का और औशधी का अंतर मालूम है, ये मसाला तो शब्द ही भारत का नहीं है, पहले तो ये बता दूँ, ये अर्बिक शब्द है, फारसी से अर्बी में आय अर्वी से हमारे घुस गया हिंदी में और जगे जगे घुस गया ये विदेशी आये तो ये शब्द भी आया हिंदुस्तान में सत्रवी अठारवी शतावदी का साहित जब मैं पढ़ता हूँ तो जब तक मुगलों का राज्य रहा तब तक मसाले शब्द का बहुत एक भी जगे किसी भी शास्त्र में मसाला नहीं है चरक सहिता पढ़ी मैंने कहीं भी मसाला नहीं है उसमें सुश्रुत में कहीं मसाला नहीं है बागवटकी कहीं मसाला नहीं है पुराने जितने लेखक हुए हैं दस्वी शतावदी के पहले के कहीं भी किसी ने मसाले जीरा ओशदी, धनिया ओशदी, ये ओशदी के रूप में हैं, तो इनकी जो प्रापरटीज हैं, रसोई घर की, ओशदियों की, ये सब आपके चिकित्सा के लिए हैं, अब मुझे समझ में आता है कि हमारे पुराने जमाने की माताएं बहने, जो हमारी दादी हैं, नानी हैं, उन्होंने अपनी अपनी बेटीओं को जो कुछ सिखाया, सबजी बनाना, तो क्या-क्या डालना, जीरा चाहिए, धनिया चाहिए, हीम चाहिए, मात्रा कितनी-कितनी चाहिए, वो सब बड़े वैग्ज्याने को और चिकित्सक लोग रहे होंगे, क्योंकि रोज हमारे शरीर में वाद पित कफ की स्थती सम और असम होती रहती है आप जानते हैं सुबह जो है ना वाद जादा होता है शरीर में सुबह सुबह दुपहर को पित जादा होता है शाम को कफ जादा होता है तो ये पूरे 24 गंटे में उपर नीचे होता रहता है तो 24 गंटे में जो वाद पित कफ उपर नीचे होता रहता है तो सब्जियों में उसी के हिसाब से ऑशदियां डाली जाती है जैसे दुपहर की सब्जी बने दुपहर की तो मेरी दादी को मैंने देखा था कि दुपहर की सब्जी बनाएगी तो अजवाइन जरूर डालेगी उसमें और वो ही सब्जी राथ को बनाती थी तो अजवाइन नहीं डालती थी तो एक दिन मैंने दादी से पूछा कि यही सब्जी दुपहर को मैंने खाई तो इसमें अजवाइन थी पित नाशक है अब उस समय में भी मान लिया कि ठीक है उसकी माने सिखाया अब जब मैंने काम शुरू किया ये चिकित्सा पर तब मेरे समझ में आया कि अजवाईन जो है पित नाशक है घी के बाद देशी गाय के घी के बाद जो सबसे ज़ादा पित नाशक दूसरी कोई चीज है तो वो अजवाईन है और दुपहर को पित बढ़ता है आप जानते हैं और वो स्वावाविक है क्योंकि खाना खाने के लिए पित बढ़तना ही चाहिए तो उस समय अजवाईन डाली जाती है सबजी में क्योंकि दुपहर को ही शरीर को अजवाईन की जरूरत होती है पित को सम पे लाने के लिए तो भारत में जादा तर माताएं बहने ये बात जानती है कि दुपहर की सबजी में अजवाईन चाहिए दुपहर का दही है ना दही का मठा उसमें भी अजवाइन का बगार लगता है दुपहर की जितनी भी चीज़े हैं ज्यादातर अजवाइन ग्रस्त होती हैं या अजवाइन से बनती हैं क्योंकि पित्त को समपे रखना है तो आप सोचो जो लोग ये कर रहे हैं वो बिना कहे कितना बड़ा काम कर रहे हैं हमने उसका वैलिवेशन नहीं किया ये हमारी मूर्ख था हमारे याँ तो एक बहुत बड़ा दुश्करम इस देश में हुआ है अंग्रेजों के हम गुलाम हो गए तो सब कुछ हम भूल गए अपनी चीज़ है अंग्रेजों ने जो सिखाया वो हमें याद है तो हम जीडीपी का कैलकुलेशन करते हैं अंग्रेजों के फॉर्मूले से जीडीपी निकलता है इस देश का तो मैंने बहुत बार इस देश के अर्थशास्त्रियों से पूछा कि जीडीपी में आप विचित्र विचित्र कैलकुलेशन करते हैं जैसे भारत की पुलिस है उस पर जो खर्चा हो रहा है वो जीडीपी का हिस्सा है अगर चोरियां कैतियां बढ़ी तो पुलिस का खर्च बढ़ेगा तो जीडीपी बढ़ेगा और प्रधान मंत्री छाती ठोक के कहगा मेरे जमाने में GDP 10% से उपर बढ़ गया So what? पुलिस का खर्च बढ़ गया मने चोरियां बढ़ गई, डकेतियां बढ़ गई, अत्याचार बढ़ गई, अनाचार बढ़ गई तो GDP बढ़ गया तो क्या बड़ी बात है? तो हमारे जो GDP के calculation है बड़े विच्चित रहें, इसमें चोरी हो, डकेती हो, लूट मारी हो, तो GDP बढ़ेगा लेकिन माताएं बहनें घर में जो करती रहती है वो GDP में है यह नहीं calculation ही नहीं है उसका भारस सरकार कोई calculation नहीं करती कि किसी माने एक किलो पापड बना दिये तो GDP बढ़ा के नहीं तो कहते हैं जी मालूम नहीं बढ़ा के नहीं बढ़ा क्योंकि calculation नहीं है किसी माने दाल की बड़ी बना दी पांच किलो दाल की तो GDP बढ़ा के नहीं बना आपका मन क्या कहता है बुद्धी क्या कहती है बढ़ा के नहीं बढ़ा किसी ने बड़ी बना दी किसी ने पापड बना दी है किसी ने कुछ बना दी है किसी ने गोंद के लड़ू बना दी है किसी ने मावे का कुछ बना दी है तो GDP तो बढ़ी रहा है लेकिन हम calculate नहीं कर रह आपको मालूम है 2000 साल यूरोप में महिलाओं को पुर्षों से हमेशा कम वेतन मिलता रहा और आज भी है कई देशों वो मानते ही नहीं कि इनका कोई काम काम है क्यों वो महिलाओं में आत्मा नहीं मानते हैं हां यूरोप का सबसे बड़ा दार्शनिक है प्लेटो वो कहता है कि इस्तरियों में आत्मा ही नहीं होती आत्मा सिर्फ पुरुषों में होती है तो इस्तरी जो करे वो बेकार है पुरुष जो करे वो ही अच्छा है तो उनके यहां से यह calculation हमारे आ गया कि इस्तरी कुछ भी करे तो कामी का नहीं तो अंग्रेजों का 200-200 साल जो राज चल गया, उसमें हम सब के दिमाग खतम हो गए, सोचना विचारना बंद हो गया, तो हमने भी वही माल लिया, मैं अभी इसको बदलना चाहता हूँ, और मैं ये समझना चाहता हूँ, और समझाना चाहता हूँ, कि इस्तरियां जो कर रही ह हैं, वो किसी डॉक्टर से कम नहीं है, बस अंतर इतना है, कि डॉक्टर को आफ फीस देकर उससे एडवाईज ले रहे हैं, हमारी दादी नानी फोकट में वो ये एडवाईज दे रही है, धनिया खाओ, जीरा खाओ, और ये अजवाइन खाओ, आपके पेटकी गैस खतम हो बनती हो पेट में, एसिरिटी की तकलीफ हो, आज से शुरू कर दो आप, खाना खाया, तो उसमें ध्यान रखो, अजवाईन ज़्यादा रहे, दाल में, सबजी में, वगर अगया, और अगर नहीं कर पा रहे हैं, तो खाना खतम करते ही थोड़ी अजवाईन खालो, अजव सब्स्राइन लेरही है, या और फोद्टी आजवाईन के गारांटी है, तो वो कहते हैं, बाग बट जी के पित्त को, सम रखने के लिए, हमारे रसोई में घी के बाच, जो दूसरी चीज, वो है अजवाईन अब एक और बसाता है, अपने स्वैम्पार्ट घर में ऐसी ही एक बहुत अच्छी आउश्च है, उसका नाम है जीरा, जैसे हलद है वैसे ये एक है जीरा, जीरा बहुत अच्छी आउश्च है, पित्त के जितने भी रोग हैं आपके शरीम में, ये सब जीरे से छीक हो जाएं पित्त के रोग आप सब समझते हैं, पेट में गैस बनना, पेट में जलन होना, खटी खटी दकार आउना, भोजन का पचल नहीं होना, इंडाइजेशन होना, वॉमिटिंग होना, बार बार उल्टी होना, वॉमिटिंग संसेशन होना, नौसिया होना, ये सब पित्त के कि सबसे अच्छी अशच है उसका नाम है जीरे को ले ली जे आदा चम चार और आधा का पानी ले लिजे कि उसमें मिला लीजिये पानी को खूब गरं कर ली है पानी को खंडा कर ली जिये हमिकों चाय की तरह करने गैस बनना बंद व करड़ाई करटी रकाने वालाना थिक हो जाएगी वही आपाज और चीरा एक से गई सब बीमारी इसे सब्भंद婆उ गई जितनेψेवल को बोलिया जीरा आगे करदिया शॉल्ट ममस्टर हो जाएग ऑउ परग मेन तक है तो जीना बहुत अच्छी हो शो दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइप, कमेंट और शेयर करें और हाँ हमारा एंडरोइट एप डाउनलोड करना ना भूले